दोस्तों, आज के हमारे इस video का टॉपिक है कि transmission line पर बैठे पक्षियों को करंट का झटका क्यों नहीं लगता है। दोस्तों, यह क्वेश्चन काफ़ी सिंपल सा है और इसका जवाब भी काफ़ी सिंपल सा है। आपसे Interview के अंदर इससे जुड़े दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नंबर एक कि पक्षी को करंट क्यों नहीं लगता है transmission line में, और नंबर दो कि तार पर अगर कोई इंसान आकर बैठ जाए तो क्या होगा, उसे करंट का झटका लगेगा या नहीं लगेगा। तो दोस्तों, इन दोनों सवालों का जवाब सिर्फ एक एक लाइन का है। तो इस छोटे से video के अंदर मैं आपको इन दोनों को समझा दूंगा और लास्ट में आपको Interview के अंदर क्या जवाब देना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम पहले क्वेश्चन को समझेंगे कि आखिर पक्षी को करंट का झटका क्यों नहीं लगता है। तो दोस्तों, आपको अच्छे से समझ में आए इसके लिए मैंने यहाँ पे तीन वायर बनाए हैं। आप ये समझ सकते हो कि ये तीनों जो है ये हमारी तीन transmission line है। एक हो गई हमारा आर फेस, एक हो गया हमारा वाई फेस और एक हो गया हमारा ब्लू फेस। और दोस्तों, हम मान लेते हैं कि हमारा कोई पंछी आके इस आर फेस पे आके बैठ गया है। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ आपके मन से यह डाउट क्लियर कर लीजिए कि ऐसा नहीं है कि ये जो हमारी ट्रांसमिशन की जो लाइन होती है ये हमारी कवर्ड हो। कवर्ड का मतलब जैसे हमारा वायर है और इस वायर के ऊपर इंसुलेशन लगा हो तो हमारा कोई भी आके इसको छूता है तो उसको करंट नहीं लगेगा। ऐसा नहीं दोस्तों, ये हमारी जो तार होती है ये तार पूरी नंगी होती है। इसको अगर आगे कोई भी छूता है तो उसको बिजली का झटका लगता है। तो हमारे पंछी को क्यों नहीं लग रहा है? तो दोस्तों, हमारे इस पंछी को बिजली का झटका नहीं लग रहा है, इसके पीछे का सिर्फ एक ही कारण है कि इसमें से हमारे करंट फ्लो नहीं हो रहा है। ये हमारा जो पक्षी है इस पक्षी से हमारा करंट फ्लो नहीं हो रहा है। ये पक्षी हमारे जिस आर फेस पे बैठा है इसमें से तो हमारा करंट गुजर रहा है, पर हमारे जो पंछी की बॉडी है इस बॉडी से हमारा करंट नहीं गुजर रहा है। तो दोस्तों, अब हमारे मन में यह सवाल आता है कि इस पक्षी के अंदर से हमारा करंट क्यों नहीं गुजर रहा है। तो अब हम इस पॉइंट को समझ लेते हैं। तो दोस्तों, हमारा जो करंट होता है उस करंट के गुजरने के कुछ नियम होते हैं। नंबर एक होना चाहिए दोस्तों कि हमारा जो सर्किट है वो सर्किट कंप्लीट होना चाहिए। सर्किट कंप्लीट का मतलब क्या है दोस्तों, तो इसको आप कैसे समझेंगे? तो दोस्तों, जैसे हमारे घर के अंदर हम सभी को पता है हमारे थ्री पिन सॉकेट लगे होते हैं जिसके अंदर ऊपर अर्थ, इधर साइड में फेस और एक न्यूट्रल लगा रहता है। दोस्तों, अगर कोई भी इंसान आता है और इस आके फेस को छूता है तो हम सभी को पता है उसको बिजली का झटका लग रहा होता है। पर दोस्तों, हम सभी ने हमेशा बचपन से यह सुना है कि अगर हम कभी भी सेफ्टी शूज का उपयोग करेंगे तो हमको बिजली का झटका नहीं लगेगा। और दोस्तों, ये बिल्कुल सही है। अगर मैं अगर यहाँ पे सेफ्टी शूज पहनकर आगे इस फेस को आगे टच भी करता हूँ तो मेरे को बिजली का झटका नहीं लगेगा। तो मेरे को बिजली का झटका क्यों नहीं लगेगा? वो इस वजह से नहीं लगेगा क्योंकि हमारा जो सर्किट है वो सर्किट कंप्लीट नहीं हुआ है। दोस्तों, इसको आप एक और अच्छे से उदाहरण समझ सकते हो कि हमारे पास में एक बल्ब है, ठीक है, ये एक मेरे पास में एक लैंप है। अब इस लैंप को चलने के लिए मेरे को क्या करना पड़ता है, इसके अंदर हमको सप्लाई देनी पड़ती है। तो इसको सप्लाई एक तो मैं फेस देता हूँ, तो अगर मैं इसको ओनली फॉर फेस दे दूंगा तो हमारा ये लैंप नहीं चलेगा, क्योंकि जब मैंने इसके अंदर फेस जोड़ा तो हमारा जो करंट है वो करंट बहना शुरू नहीं होगा। करंट तभी बहना शुरू होगा जब हमारा सर्किट कंप्लीट होगा। तो इस बल्ब के अंदर मेरे को एक फेस और इसके साथ में एक न्यूट्रल देना पड़ेगा। इस न्यूट्रल की जगह अगर मैं इसमें अर्थ भी दूंगा तो भी हमारा ये बल्ब चल जाएगा। इस अर्थिंग की जगह अगर मैं इसके अंदर एक और फेस जोड़ दूंगा तो भी हमारा ये बल्ब चल जाएगा। मतलब मेरे को सिर्फ इतना सा करना है कि हमारा जो सर्किट है उस सर्किट को कंप्लीट करना है। तो करंट के बहने का सबसे पहला नियम यही होता है कि करंट तभी बहेगा जब हमारा सर्किट कंप्लीट होगा। जैसा कि मैंने अभी आपको उदाहरण में बताया कि अगर ये इंसान बिना जूते पहने आए इस फेस को आके टच करता है तो इसको बिजली का झटका लग जाता है। वो इस वजह से लगता है क्योंकि हमारा जो इंसान है इस इंसान को फेस तो हमारे सॉकेट से मिल जाता है। इसके अलावा सर्किट कंप्लीट करने के लिए हमको तीन चीज़ों में से कोई सी भी एक चीज़ चाहिए, तो इसमें से हमारा जो अर्थ है वो अर्थ हमारी बॉडी को जमीन से मिल जाता है। तो ये दोनों चीज़ें पूरी होते ही हमारा सर्किट कंप्लीट हो जाता है और हमारा करंट बहने लग जाता है और हमको इलेक्ट्रिकल का शॉक लग जाता है।
तो दोस्तों हमारी जो चिड़िया होती है उस चिड़िया के केस में भी यही होता है। यहाँ पे हमारा जो सर्किट है वो सर्किट कंप्लीट नहीं होता है, क्योंकि हमारी जो चिड़िया है वो चिड़िया सिर्फ एक फेस पर आके बैठी हुई है। अगर ये इस फेस के साथ में किसी दूसरे फेस को टच कर देगी तो भी इसको बिजली का झटका लग जाएगा। जैसे अगर इसने वाई फेस पे टच किया तो इसको बिजली का झटका लग जाएगा। इसके अलावा अगर ये फेस के साथ में न्यूट्रल को टच कर देगी तो भी इसको बिजली का झटका लगेगा। या फिर तीसरी कंडीशन, ये फेस के साथ में अर्थ को टच करेगी। अर्थ का मतलब अगर यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिकल का पोल है तो ये उस पोल को टच कर देगी तो भी इसको बिजली का झटका लग जाएगा। तो पक्षी को करंट नहीं लगता, इसके पीछे की पहली वजह यही है कि हमारा जो सर्किट है वो सर्किट कंप्लीट नहीं होता है। अब दोस्तों पक्षी को करंट नहीं लगने के दूसरे रीजन की बात कर लेते हैं और ये इसका आखिरी रीजन है। दोस्तों इसके अलावा मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ, अगर आप इंटरव्यू के अंदर आपका इंप्रेशन अच्छा बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पे सर्किट कंप्लीट की जगह क्लोज लूप बोलिएगा। सर्किट कंप्लीट और क्लोज लूप लगभग एक ही चीज़ है। अगर आप क्लोज लूप बोलोगे तो आपका इंप्रेशन काफ़ी अच्छा बनेगा। अब दोस्तों दूसरा रीजन जो है वो है हाई रेजिस्टेंस। अब ये हाई रेजिस्टेंस का मतलब क्या है? तो दोस्तों इस हाई रेजिस्टेंस का मतलब काफ़ी सिंपल सा है कि हमारा जो करंट होता है उस करंट का एक सिद्धांत होता है कि वह करंट हमेशा उसी रास्ते को पकड़ेगा जिसमें हमारा रेजिस्टेंस कम हो। इसको आप उदाहरण से ऐसे समझ सकते हो कि हमारी एक सड़क है, इस सड़क में हमारे दो रास्ते निकल रहे हैं, ठीक है, ये हमारे दो रास्ते निकल रहे हैं, एक इस साइड और एक इस साइड, और हमारा इधर से करंट आ रहा है। पर दोस्तों यहाँ पे हमारा कई सारे पत्थर पड़े हुए हैं और ये है हमारा एक तरह का रेजिस्टेंस। तो हमारा जो करंट है वो करंट इस रास्ते से ना जाते हुए हमारा इस रास्ते से ही जाएगा, क्योंकि इस साइड की रोड जो है वो रोड बिल्कुल प्लेन है, इधर कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है। तो दोस्तों आपको सिर्फ इतना सा ध्यान रखना है कि करंट के बहने के कुछ नियम होते हैं। पहला नियम यह होता है कि हमारा क्लोज लूप होना चाहिए और दूसरा नियम यही है कि हमारा करंट उसी रास्ते से जाएगा जिसका रेजिस्टेंस कम होता है। तो दोस्तों यहाँ पे पक्षी के केस में क्या होता है, तो हमारा जो पक्षी है वो पक्षी इस transmission line पे बैठा हुआ है। तो हमारा पक्षी जिस वायर पे बैठा है इसका रेजिस्टेंस है जीरो ओम और हमारे जो पक्षी का रेजिस्टेंस होता है वो हमारे या तो मेगा ओम में होता है या फिर किलो ओम में होता है। मतलब हमारे पक्षी का रेजिस्टेंस हमारे वायर के रेजिस्टेंस से हजारों गुना ज्यादा होता है। और मैंने आपको उदाहरण में भी यही समझाया कि हमारा जो करंट होता है वो करंट उसी रास्ते को फॉलो करता है जिसके अंदर हमारा रेजिस्टेंस कम हो। तो यहाँ पे भी हमारा करंट उसी नियम से चलेगा, करंट सीधा वायर से निकल जाएगा, पक्षी के अंदर से नहीं जाएगा, क्योंकि इसका इसको रेजिस्टेंस ज्यादा दिख रहा है, ये इस रास्ते को फॉलो नहीं करेगा। तो दोस्तों अब हम हमारे दोनों क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं कि अगर आपसे इंटरव्यू के अंदर पूछा जाए कि पक्षी को करंट क्यों नहीं लगता है तो आपको क्या बताना है। तो सबसे पहली चीज़ आपको यह बोलनी है कि पक्षी को बिजली का झटका इस वजह से नहीं लगता है क्योंकि करंट उसके अंदर से गुजरता ही नहीं है। तो आपसे वो रिपीट में क्वेश्चन करेंगे कि पक्षी में से करंट क्यों नहीं गुजर रहा है, तो आपको यह बोलना है कि करंट के कुछ सिद्धांत होते हैं। नंबर पहला यह है कि करंट तभी बहता है जब हमारा क्लोज लूप होता है, मतलब हमारा सर्किट कंप्लीट होता है। और नंबर दो, करंट हमेशा लो रेजिस्टेंस के रास्ते को चुनता है। अब दोस्तों दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि तार पर अगर इंसान जाकर बैठ जाए तो क्या होगा, तो दोस्तों इस समय भी आपका यही जवाब रहेगा सेम का सेम, पर साथ में आप यह भी लाइन बोलिएगा कि इंसान को भी बिजली का झटका नहीं लगेगा, पर वह तब तक नहीं लगेगा जब तक वो किसी दूसरे फेस या फिर न्यूट्रल या फिर किसी अर्थ के संपर्क में ना आए। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों इस video खत्म करने से पहले आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी जिसका नाम है W W W dot Engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफ़ी अच्छे hindi में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे और आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं या दसवीं क्लास के लड़के भी जाके इनको पढ़ते हैं वो भी अच्छे से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल को समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार आप हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए। इसके लिए आप गूगल पे जाकर सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त। और दोस्तों आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज हमें वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो अगर आप hindi में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।